आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि CTET 2018 का आप सबको जानकारी होगा कि Official Answer Key आ चुकी है। ऐसे में लाखों अभ्यर्थी अभी परेशान हो रहे हैं। किसी अभ्यर्थी का एक मार्क्स से नहीं हो रहा है तो बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी हैं जिसका दो या तीन नंबर से अभी भी नहीं हो रहा है। उन सभी अभ्यर्थियों के लिए एक बड़ी अपडेट आपको बता दें, यदि इन सभी प्रश्न जो मेरे द्वारा बताया जा रहा है, यदि इन सभी प्रश्नों पर यदि आपको मार्क्स नहीं मिला है तो इस बात की मैं 110 परसेंट गारंटी देता हूँ कि एक से दो नंबर आपको बढ़ सकते हैं। जी हाँ, 110 परसेंट मैं आपको गारंटी देता हूँ कि एक से दो नंबर आपके बढ़ सकते हैं। आपको बता दें, हम आपको इस वीडियो में पाँच से छः प्रश्न बता रहे जा रहे हैं। इन पाँच से छः प्रश्नों में से एक बात तय है कि आपके एक से दो नंबर बढ़ेंगे। प्रश्न की बात करें, पहला प्रश्न ये है कि किस राष्ट्रीय पाठ्यचर्या फ्रेमवर्क यानी कि एनसीएफ ने प्राथमिक स्तर पर एक एकीकृत पाठ्यचर्या क्षेत्र के रूप में पढ़ाए जाने के लिए पर्यावरण अध्ययन की सिफारिश की। इसका करेक्ट आंसर आपको बता दे, जो सीबीएसई ने दिया है वो 1975 दिया है, लेकिन इसका करेक्ट आंसर जो है एनसीएफ 2005 होना चाहिए। आप सभी अभ्यर्थियों को ये एक जानकारी यहाँ पर दे दे, यदि आपको लगता है कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी गलत है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, या फिर यदि आपका रिजल्ट जारी होता है उसके बाद भी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। मेरे द्वारा जो पांच क्वेश्चन आपको बताई जा रही है इसमें एक बात तय है, एक से दो नंबर बढ़ था हमारा पहला क्वेश्चन। और दूसरा क्वेश्चन की बात करें, हमारे पास दूसरा प्रश्न है कि महिलाएं जो है पुरुषों की तुलना में कमजोर है, यह एक क्या है? आपको बता दें सीबीएसई ने इसका करेक्ट आंसर मिथक दिया है। आप यदि इसका करेक्ट आंसर रूढ़िबद्ध धारणा अगर आप टिक करके आए हैं एग्जाम में तो आपको बता दें इस पर भी आपको मार्क्स मिल सकते हैं। चलिए अब तीसरा प्रश्न की बात करें। पास तीसरा प्रश्न है कि एक विलेय का विघटन दर पर निर्भर करता है। आपको बता दें सीबीएसई ने इसका करेक्ट आंसर दिया है सतह क्षेत्र। यहाँ पर भी आपको बता दें इसका करेक्ट आंसर में बदलाव हो सकता है, तापमान भी हो सकता है। यहाँ पर भी आपने यदि टिक करके आया है तापमान तो आपको बता दें इस पर भी आपको एक मार्क्स मिलने की संभावना है। चौथा प्रश्न हमारे पास है कि विद्यालय में मिड डे मील के समय के लिए कौन सा सबसे प्रासंगिक है। आपको बता दें इसका सीबीएसई ने करेक्ट आंसर दिया है पहला कि यह जो है ईवीएस शिक्षण अधिगम के लिए एक अच्छा शिक्षण अधिगम का अवसर है। आपको बता दें कि इसका करेक्ट आंसर सेकंड होना चाहिए कि यह उन बच्चों के लिए है जो विद्यालय में खाली पेट आते हैं। जी हाँ, आपको बता दें इसका करेक्ट आंसर दूसरा होना चाहिए। यहाँ पर भी आपको एक मार्क्स मिल सकता है। और हमारे पास जो पांचवा प्रश्न है वो ये है कि पृथ्वी की सतह पर किसी वस्तु का भार क्या होता है। इसका द्रव्यमान जो है चंद्रमा की सतह पर दस के जी है। तो आपको बता दें इस पर जो है सभी अभ्यर्थियों को एक मार्क्स दिया जा चुका है पहले से ही। जी हाँ, सीबीएसई की तरफ से पहले ही इस क्वेश्चन पर एक मार्क्स दिया जा चुका है। आप सभी अभ्यर्थियों को कि ऑनलाइन ऑब्जेक्शन करने का जो डेट है वो कल तक लास्ट डेट है, यानी कि 30 दिसंबर 2018 की संध्या के 5 बजे तक। सबसे बड़ी अपडेट कि यहाँ पर यदि आप एक क्वेश्चन को ऑब्जेक्शन करते हैं तो आपको 1000 फी पे करना होगा। यदि आप चार क्वेश्चन को करते हैं तो आपको 4000 फी पे करना होगा।
और यहाँ पर एक जानकारी आप सभी अभ्यर्थियों को दे दे कि ऑब्जेक्शन करने के बाद भी मार्क्स बढ़ता है। जी हाँ, आपको बता दें पहले भी CTET की परीक्षा ये हुई है, इसमें भी ऑब्जेक्शन करने पर मार्क्स बढ़ा है और इस बार भी बढ़ा। कि मैं आपको ये कंफर्म जानकारी नहीं दे सकता हूँ कि ऑब्जेक्शन करने वाले को ही मार्क्स बढ़ता है या फिर सभी को बढ़ता है, इसके बारे में मुझे कंफर्म जानकारी नहीं है। लेकिन आपको बता दें कि पहले भी ऑब्जेक्शन करने पर मार्क्स बढ़ा है और उम्मीद करते हैं कि इस बार भी मार्क्स बढ़ेगा। फिलहाल जो है इस अपडेट में फाइनली कहा जा सकता है कि यदि इन पाँच से छः प्रश्नों में यदि सुधार होता है तो एक बात तय है कि जिन किसी भी अभ्यर्थी को यदि 77 मार्क्स आ रहा है, यदि वे ओबीसी या फिर एससी या फिर एसटी कैटेगरी में आते हैं तो यदि उनके पाँच मार्क्स बढ़ जाते हैं तो कहा जा सकता है कि वे अभ्यर्थी बिरासी नंबर लाकर पास हो जाएंगे। फिलहाल इस अपडेट में बस।